नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित द्विवेदी है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो HF होते हैं, ये देख सकते हैं, ये इतने सारे HF हैं और इनका जो कनेक्शन है वो कैसे किया जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा जो मेन वायर है ये वहाँ से आया हुआ है एम्प से, यानी कि 500 वाट के मशीन से आया हुआ है। और इसका मैंने जो निगेटिव है वो यहाँ पे निगेटिव में जोड़ा है और इसका जो पॉजिटिव है इस HF का, इस HF के पॉजिटिव को फिर दूसरे HF के, ये आप देख सकते हैं पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जोड़ दिया है। ये आप देख सकते हैं पॉजिटिव से निगेटिव में जोड़ा है इस वायर से। और इसका जो पॉजिटिव है, इस वाले पॉजिटिव में मैंने एक ये capacitor जो आप देख सकते हैं फैन में बनता है, 2.5 जो MFD होता है उतने का ये capacitor है और ये हैवेल्स कंपनी का है, तो ब्रांडेड ही आप यूज़ करें तो अच्छा काम करेगा। तो इसका जो पॉजिटिव है वो हमारा जो मेन वायर आया था इसमें कनेक्ट किया है, देख सकते हैं आप, और ये हमारा capacitor है। तो इसी तरह इसको आगे बढ़ाया, यहाँ पे इसका जो पॉजिटिव है वो capacitor से जोड़ दिया, ये पॉजिटिव जो मेन आया है वहाँ से है। उसके बाद इसका निगेटिव इसके पॉजिटिव से और इसके बाद ये निगेटिव। इसी तरह इसमें भी हमने ये पॉजिटिव इसका पॉइंट है, इसमें भी capacitor यूज किया है। यानी कि इसमें हमने क्या किया है कि दो दो का सीरीज बनाया है और उसके बाद जो हमारा फेस है यानी कि पॉजिटिव है उसमें हमने पहले capacitor, उसके बाद तब इसको डायरेक्ट कनेक्शन दिया है। इसका जो कॉमन है यानी कि निगेटिव जो है वो सब में मैंने जोड़ रखा है, यानी कि इसका और इसके बाद इन दोनों का तो हो ही गया, फिर इस वाले से, फिर इससे और फिर आखिरी के, यानी कि इसका दोनों का सीरीज बना दिया, इन दोनों का सीरीज बना दिया, इन दोनों का सीरीज और इन दोनों का, और उसमें हमने ये कंडेंसर बांध दिया है 2.5 MFD का। अब इसको मैं चेक करूँगा कैसा बजता है। दोस्तों मैं ये 8 HF अपने जो स्ट्रेंजर का 500 वाट है, यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने टेप चिपका दिया है क्योंकि बहुत से लोग देखते हैं इंजीनियर वगैरह जो भी आते हैं साइट पे, तो उनको थोड़ा समझ में ना आए क्या है ये। तो ये 500 वाट का एम्प है, इससे मैंने ये इतने 8 HF जो है यूज करता हूँ और बस ये आप देख सकते हैं इतनी ही आवाज़ देता हूँ और मेड इतना रखता हूँ। और HF यानी कि ये हमारा नॉब थोड़ा सा दूसरी कंपनी का है तो ये अलग से काम करता है। तो जैसे कि यहाँ पे पूरा होता है तो मैं इससे थोड़ा कम ही रखता हूँ, ठीक है, इतने पे सेटिंग रखता हूँ, इसको हॉर्न मोड पे रखता हूँ और बेस बंद कर देता हूँ। इससे मैं आठ HF बजाता हूँ और ये जो स्ट्रेंजर का एक हज़ार वाट है, इसको मैं टू ओम पे दो बॉक्स इसमें से बजाता हूँ और इसको ही मैं चेक करता हूँ। और मिक्सर मैंने यूज़ किया है स्टूडियो मास्टर का मिनी एट यू. तो दोस्तों ये कुछ ऐसा सेटअप है और बहुत ही बेहतरीन बजता है। आठ HF बहुत ही अच्छे कंपनी के हैं, आप कंपनी भी देख सकते हैं। ये हेंगटॉन कंपनी का है और 450 है, ठीक है। ये तकरीबन साठ वाट के आसपास का माना जाता है। 450 है तो इतना तो ही बजेगा और बहुत ही अच्छा बजता है। और दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये मैंने लकड़ी की फ्रेम बनवाई थी, इस पर मैंने इसको पेस्ट से कसा है और उसके बाद ये हमने पीछे का बनवा लिया ताकि ये जो है कि हमारे सेटअप के ऊपर रखा जा सके। दोस्तों और कोई सुझाव अगर आपके मन में है तो आप कमेंट में ज़रूर टाइप करें और कोशिश करता हूँ कि उस पॉइंट पर भी वीडियो बना दूँगा। दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रेम है, ये भी बन के आया हुआ है, पेंटिंग में, पेंटिंग का काम हो रहा है, प्राइमर हो चुका है। तो इसके बारे में मैं वीडियो बना दूंगा कैसे आपको बनवाना है और इसके साथ में क्या-क्या जानकारियां हैं उसको ध्यान में रखते हुए कैसे बनवाना है, ये सारी जानकारी आपको आगे वीडियो में ज़रूर दे दूंगा। तो दोस्तों ये सेटअप कुछ इस प्रकार दिखता है और अभी इसकी टेस्टिंग आज शाम को होनी है तो शॉर्ट वीडियो में दे दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं, क्योंकि मैं अभी तक साउंड सर्विस का ही काम करता था, अब मैंने डीजे का भी काम शुरू किया है। दोस्तों इसी के साथ धन्यवाद, शुभ दिन।